जैहें फ्यूचर ओफिसर्स, मैसेज इन शोकंद आप सभी का सुवागत करता हूँ आपके अपने प्लैट्फॉम मानिक्षी ओफिसर्स अकेडमी पे और आज किस वीडियो में हम करने वाले हैं हमारे बायो का फर्स चेप्टर और नाइन्थ क्लास का साइंस का इंसी आरटी क अगर आप प्रिपेर कर रहे हैं CDS, NDA, FCAT या SSB के लिए तो आप हमारे क्लास्रूम कॉर्स में और हमारे ओन्लाइन कॉर्स के अंदर भी एंडरॉल कर सकते हैं अगर आपको कोस में अन्रोल नहीं करना आपको कुछ discussion करना है कोई problem आ रही है आपको अपनी preparation के दोरान तो वो भी आप हमारे number पर contact करके discuss कर सकते हैं आज का chapter शुरू करते हैं तो सबसे पहली topic जो हमें पढ़ना है वो है cell कि cell क्या होता है तो cell होता है जो आपका smallest unit है आपकी life का जिसके अंदर life है वो living functions को perform कर सकता है वो सबसे smallest unit उसको कहा जाता है cell अब cell की कुछ properties मैं discuss कर लेता हूँ सबसे पहली जो अभी हमने बताया कि smallest living unit है दुसरी कि आई ये इतना चोटा होता है ना cell के आप इसको नेक डाई से देखने सकते हैं इसको देखने के लिए आपको microscope का यूज़ करना पड़ेगा next इसकी shape ना हर cell की अलब एक shape of cell varies in different organism की अलग-अलग organisms में जो cells की shape है वो अलग-अलग होती है और size differ करता है हर cell का एक दुसरी तुसरी cell से दुसरी तरह की cell से the living cell exhibits certain basic properties जो भी living cell होगी इसके अंदर कुस properties जरूर होंगी और वो properties कौन सी हैं वहाँ आपके respiration, growth और metabolism another important point that is cell originate from a pre-existing cell की एक जसी यह हमार पास cell है तो यह पहले से exist कर रही है अब यह divide करेगी जो cell divide करने वाली है या करेगी उसको कहा जाता है mother cell और जब यह divide कर लेगी तो उनको कहा जाएगा daughter cell mother cell divide का होती है daughter cells के अंदर और वैसे आपके नई cells बनती जाती है अब cell तो हमने समझ लिया sir होता क्या है आगे अब इस chapter में सबसे important portion एक यह है इसमें से कोशिन आप मानलो आएगा और आएगा तो आएगा कि यहां पे किस की discovery किस ने कही थी तो Robert Hooke भाईया थे हमारे उन्होंने डिसकवर किया था cell को Leeuwenhoek भाईया थे हमारे उन्होंने डिसकवर किया था माइक्रोस्कोप को Robert Brown एक छोटा सा confusion को student कर लेते है Robert Hooke में और Robert Brown में तो इस चीज को आपको समझ नहा है कि डोनो अलग-अलग इंसान है तो Brown भाईया ने हमारा न्यूकलियस धूंडा था और पुरकिंजे भाई साब दा कोईन दा टर्म प्राटोप्लाजम और शेल्डिने शेजवान है थे प्रेजेंटेड इंसान है थे प्रेजेंटेड इंसान के नाम के अंदर आया हुए है अब भाई सेल के ओपर करनी है हमें रिसर्च तब ही तो पता लगेगा कि सेल के अंदर और क्या है और क्या चीज़ें उसके अंदर और क्या नहीं है अब उसके लिए आपको माइक्रोस्कोप चाहिएगा सबक आपकích जाता, अब माइक्रोस्कॉप थूण लिया था, अब बना लिय था एक बंदने, But क्या एक सिंपल माइक्रोस्कॉप से आप पता लगा सकते हो कि उसकी अंदर क्या है यहा सल गाएगा से अंदर नहीं यहां पर आपको याद करना है कि कॉंसा लेंस किया था किस ने किया था फिर आपकर इंवेंशन होती है कंपाउंड माइक्रोस्कोप की जिसे किया था रोबर्ट हुक भाई साब ने और उन्होंने यूज किया था कंकेव लेंस यहां पर याद रहे हैं स्टेटमेंट बेस में आपसे लेंस को चेंज करके आपसे पूछा जा सकता है यहां पर कंवेक्स लिख देगा उस स्टेटमेंट में देदेगा आपने पढ़ा तो होगा भी यह रोबर्ट हुक भी यह ने कंपाउंड वाला किया था बट लैंस नहीं पढ़ा होगा तो गड़बड़गा रहा हुए तो इसका ध्यान रखना है फिर जो मौडन कंपाउं ज़िए खेड़ए झाल है अब जिए तो इसका निकल के यह सिर्टमेंट कर दो है जैसे मैंक्रोस्कॉप पेडवांसमेंट होता गया लोगोंने स्टडी की सेल्स की अब सैल की स्टडी की तो उनको बटा दिया उनोंने उनने बताया कि जितने भी प्लांस है जितने भी एनि अर अराइज फ्रॉम दा प्री एग्जिस्टिंग सेल्स यह हमने हमारे पहली स्लाइड के अंदर ही डिसक्स किया था कि कोई भी नई सेल जो बनती है वो पुरानी सेल्स से ही बनती है क्लासिफिकेशन ओफ सेल्स on the basis of their cellular complexility कि कितनी complex कोई सेल हो सकती है उसके basis पे आपको दो parts के अंदर divide किया गया है सेल्स को एक प्रोक्यारिटिक सेल्स के अंदर दूसरा युक्यारिटिक सेल्स के अंदर अब इसको याद कीसे करना समझना कैसे है तो P for Procuratic, P for पुरानी तो आपको ऐसे याद करना कि पुरानी cells होंगी ना जो वो प्रोकिरेटिक होंगी और नई cells होंगी वो दूसरे वाली होंगी दूसरे वाली कौनसा ये क्यूरिटिक और अब ईंकी जो अंदर quality पड़ोगे उससे आपको समझ मेंगा properties पुरानी आली हैं पुरानी क्या क्या पुरानी चीज़होगी तो अच्छे से डेफलप नहीं हूगी पुरानी चीज़होगी तो अच्छे से Nucleic Acid, Nucleus है नहीं इसके अंदर, तो क्या है इसके अंदर, Nucleic Acid है, जिसको क्या कहा जाता है, Nucleoid कहा जाता है, यहाँ पे यह कह रहे हैं, को कह रहे हैं, I have Nucleus, यहाँ कि दूसरे वाले में Nucleus है, और इनके पास नहीं है, तब ही तो चिडा रहे हैं, और Nucleic Cell, Nuclear region is well defined, bounded by nuclear membrane, other membrane bound organelles are also present, जैसे यहाँ पे देख सकतो, आप, कि इसके अंदर Nucleoid है, Procheuritic के अंदर, और Nucleus, जिसे Nucleus ही कहाता है, आगे बढ़ता है, So, structural organization of cells, Geralus if we were to see, now cell हमने देख दी कैसा करके a cell होती है, अब एस cell ने कुछ समयं होता है, उसके बाहर होता है, तो ये human cell के अंदर अंदर प्लांट से अंदर अंदर अलग होता है, but in the plant cell के अंदर अजल होता है, plant, fungal and some bacterial cells कि इन्ही के अंदर होती है, हर किसी के अंदर नहीं होती है It is absent in animal cells, आपके अंदर नहीं है, मेरे अंदर नहीं है आप ढूंडोगे अपने हाथ पे या कहीं पे भी, कैसे भी नहीं मिलेगी क्योंकि एक्जिस्टी नहीं करती किसी सेल में The main component providing structural strength to the cell wall is cellulose यह word और यह question पहले आया है आपके exam में and I guarantee you people कि यह दोबार आएगा, तो याद कर लो इसको However, the bacterial cell wall is mainly composed of peptid dogly can अब हम डिसकस करेंगे functions of cell wall भई cell wall है तो, अब क्यों है क्योंकि it protects intercellular organelles from the outer side environment अब आपको cell wall की जूरती नहीं है cell wall की जरूरती plant को है क्यों अजर? भाई, अगर बारिश आएगी, धूप पड़ेगी आप तो घर के अंजर आ जाओगे, ना but पेड थोड़ी आ सकता है चलके तो उसकी cells को extra protection की नीड दी तो एक्स्टा protection की नीड दी तो भगवान जी ने दे दी वो cell wall की form में तो यह protect करता है भाई and it can withstand, dilute, hypotonic media and prevent brusting of cells की यह क्या करता है, hypotonic solution के अंदर अब इसको नहीं समझना, hypotonic solution शाहर आपको नहीं बताओ तो ऐसा समझ लो, कि यह पानी लिया, पानी में किश्मिस भिगोगे रखते हैं तो क्या करते हैं, किश्मिस-phool जाती है बस उसी को hypotonic solution समझ लो, आप एक बार को तो क्या होगा कि अगर उसके अंदर पानी जाता जाएगा जाता जाएगा तोँश्मिस भ्ट जाएगी, वैसे हमारी cells के अंदर पानी जाता जाएगा प्रिस्टको अब दीच सेल ब्रस्ट करेगी। तो यह फो का सेल वल आपका ब्रस्ट करने से बचाता है। प्लाजमा मेंब्रेन, और मैंने बॉलतब अब अथिल है। इस सबसे आउटरमोस लेयर होती है। humans में नहीं, it is the outermost covering of animal cells next to the cell wall in plant cell, it separates the contents of the cell from the external environment इसका भी सेमी काम है भाजसाब, functions of cell membrane, it protects intracellular organism from outer side environment, भाहर के environment से बचाता है selectively allow करते है, सबसे most important function इसका ही है, that selectively allow करते है कौनसा molecule अंदर जाएगा और कौनसा molecule अंदर नहीं जाएगा वो इसका काम है, it can engulf or expel substances in and out or the cell through the endocytosis or exocytosis these are the process, जिसके तुरू वो कोई भी चीज को अपने अंदर समाता है या अपने अंदर से छोड़ देता है like suppose, this is the food, इसको 2D में मैंजिन केजिए और यह सेल है तो इस सेल ने क्या किया इसको इसको इसे चारो तरफ से घहरा और आगे से बंद होगी और इसको अंगल्फ कर लिया इसी तरीके से और अब निकलना है तो यहीं से निकल जाएगी तो इसमें इस सेल मेंब्रेन आपका डिसाइड करती है कि कौन सी चीज अंदर को मैं आने दूंगा सेल मेंब्रेन नहीं आने देगा तो कुछ अंदर नहीं आएगा वो नहीं जाने देगा कुछ बाहर नहीं जा सकता इस सेल के बीच में कम्यूनिकेशन का काम करती है आपकी सेल मेंब्रेन आगे परते हैं प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन इन ओसमासिस है ना यह क्या होता है यह हमारे एग्जाम में से अबने इतनी बार देखा ना बट कभी नहीं पता लगा क्या होता है यह बहुत सिंबल सी चीज है ना डिफ्यूजन से अबस्मासिस अपने आप पचा लग जगा इड़ दस्पॉंटेनिस मॉवमेंट अफ मोल्यूज की मॉवमेंट है सर याद हो गया वह भीजन कांसंट्रेशन तो अबस्माइब आप ने लो फो है उसको दिफ्यूजन काते है किसकी perfume की और उसके अंदर high थी तो वो पुरा फैल गया ना तो high to low गया वो तो उसी को diffusion कहते है और जब diffusion हो रहा होता है उस moment पे joh diffuse हो रही है चीज वो water molecule हो रहा हो moment हो रही हो water molecule की तो उसको कहा जाता है और कोई चीज नहीं है यह हाँ, reverse osmosis क्या होगा, कि इसी का उल्टा हो जाएगा, कि वो low concentration to high concentration हो जाएगा, high to low जाएगा, and through a selective permeable membrane, this is again a star point to be mentioned in this thing, ठीक है, यह आपका diffusion हो गया, osmosis हो गया, again semipremal membrane के through, आप अगर high concentration से low concentration में आपका पानी जा रहा है, तो उसे osmosis कहेंगे, और high concentration से low concentration कुछ भी जा रहा है, तो उसको diffusion कहेंगे, आगे बढ़ता है, cytoplasm, अब यह क्या, यह कुंसी बलागी सर, cell पढ़ रहा है ना, अभी पढ़ा हम लोगोंने, cell होता है, है ना, हमें cell पढ़ा है, अब cell की, हमने पढ़ा है कि cell की membrane होती है, चारों तरफ, यह तो पढ़ते हैं, the cytoplasm is the inner content of cell membrane, which is separated from the nucleus, the nucleus is in the cell membrane, and it includes cytosol, organelles and inclusions, अब cytosol यह होता है, cytosol is a soft and sticky, semi-transparent fluid in which various cell organelles are suspended, तो यह एक fluid है, यह इसको अंधर पढ़ा होता है, function of cytoplasm का है, यह कोई चीज है, मगमान ने बनाई है, तो कुछ काम भी होगा उसका, यह तो भेरोज़गार नहीं है, उसका function है, कुछ रूबो क्या है, it is the region where many cellular activities take place, अब इसमें बहुत सारी cellular activities होते हैं, it mostly consists of water, and it balance the water contents in the cell, अब जो पानी है, है ना, वो कितना है, मतलब वो कितना होना चीए, कितना नहीं होना चीए, इसादा हो गया तो उसको बाहर निकलवा दिया, वो कम है तो वो जाके उसको cell membrane से अंगल्फ करवा लिया, तो सारा काम इसका होता है, it contains cytoskeleton, which maintains the shape and movement of cells, कि अब cell ऐसी दिख रही है, तो यह ऐसी क्यों दिख रही है, यह decide करता है, आपका cytoplasm, cytoplasmic streaming and circulation of cytoplasm helps in the proper distribution of cellular organelles during the cell division and growth, Nucleus, अभी Nucleus अभी Nucleus देगा था हमने, Nucleus भही है कहाम है, it is the most important cell organelle, बिकुल ही आख दिमांग कहता है इसको है, Nucleus is enclosed as the double membrane, star mark कर ले न, पेपर माइगा, Nucleus is enclosed by the double membrane known by the name of nuclear membrane, and double membrane यह यह याग देना है, the nuclear membrane has pores of selectively transport or different sheet materials, यह और नुकलियर मेंब्रेन है, again, this is cell membrane, अदर के अंदर बाहर का डिसाइड कर रिजी, यह नुकलियर मेंब्रेन नुकलियस के अंदर बहर का रिसाइड करेगी, इट कंतेंस अचा, Nucleus के अंदर क्या क्या होता है, यह बातना बहुत ज़ादा इंपोर्टेंट है, और यह बहुत स्टुन्स पढ़के ही जाएंगा पूछ के देखले न अपने कॉमपेटिशन से इट कंटेंस अनुक्लियर सैप अन्टोज बाइद अनुक्लियर एन्वलप नोन अज दा नुक्लियो प्लाजम नुक्लियो लाइड एन च्रॉमत पालल अनुक्लिय mend Ur लाईंब सोरोट्वर्स चॉपन सबताड वर चॉपन के यह return वोकल्स के बार में बड़ता हैं इस वन इन बहुत प्लांटर एनिमलस त नहों के उन मिलते है इन उनढ़ सिंगल एनलगर निप्लांट्सां वाल क्या एक चोटे में यसाख दो इन डिरीष आणिमाल में नीम्रेस टोम्ह में नीम अमिनल अनीमाल शार जह से पहल जी जह अथे इए , टोनफ दोमकों म४्रिक्जिंकलों नहीं होता है कि यह strong बनाता है उसको, इस storehouse की तरह भी काम करता है, कि यह storage करता है, कि इसका amino acids का, sugar का, और बहुत सारे organic acids का, In some organisms specialized vocals performs the function of expelling waste material and excess of water, उसका भी यह काम कर देता है, जैसे देखो ना, यह animal cell है, वो आपके plant cell है, तो plant cell के अंदर, यहाँ पे एक बड़ा vocal है, और इसके अंदर यह एक चोटा, यह दूसरा चोटा, यह तीसरा चोटा, तो vocals बहुत आ रहे है, फंक्शन समझ में है, इस्टोरिज का काम करता है, सबसे इंपोर्टन में फंक्शन का स्टोरिज का है, आगे वरता है, अगे बरता है, एंडो-प्लास्मिक रिटिकुलम क्या हो तूबल्स और यंज ग्रिटुबलल उनिशेप वल वैसिकल अस्टेल फैसके, आगे आपको क्या व्रता हैं, मैं अपको यह समझो, ANY पंपलाजमिक रेकुलद में घाता है, आपकी शील के नहीं होता है, स्ट्रुक्ट्चिर, ईजर के नाम क्या है, टूबल्स, वैसिकल्स, तो आपको इसमें स्थेंस रेहाहा है या तूबल स्ट्रैक्षिर हो घो इस इसी इधने जाय है उसकी शे Lor निया है, यह होते हैं दवस用 ब्छाएप और इसके इधर वाला भी endoplasming reticulum है Sir, लेकिन यहां पर तो दाने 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 दिख रहे हैं मिरको और यहां दाने दाने नहीं दिख रहे हैं बस यही डिफ्रेंस है जो दो तरह की बनाता है एक होता है आपका स्मूथ SER एक होता है rough endoplasming reticulum अब यह क्यों है क्योंकि ये present है यहाँ पे क्या present है सर? ribosomes और ये पूछता है पेपर में कि why you know rough endoplasm के reticulum is rough because of the presence of ribosomes function भी होगा ना भाई कुछ तभी तो है it involves the synthesis of fats and lipids in the detoxification of drugs in the metabolism of carbohydrates और function क्या होंगे? R.E.R.O.K. it involves the transportation of proteins and mainly the site of glycosylation यानी फैट के लिए करता है रफ वाला और प्रोटीन के लिए करता है स्मूथ वाला ये याद रखना है Golgi Apparatus it was discovered by Camellio Golgi 1898 these are the membrane-bound sack-like structure called systems which are arranged parallel to the lysmosomes to each other in sticks और इंपोर्टन फंक्शन क्या होगा है ये फंक्शन याद होना चाहिए कि it helps in storage, modification and packaging of products in vesicles involved in the formation of cells हागे बढ़ता है लाइजोजोम्स क्या होता है? सर ये दो तीन चीज़े ही तो याद है इक तो mytrocontra is the powerhouse of cells और ये लाइसोम्स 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 क्यात है it gives the cell clean acting like the waste disposal system of cell अब इत कंटें डिजस्टिव एंजीम होता इसके अंदर जो एफ्वोर्न और अटनिक मेटिल्स को destroy करने के लिए होता है कि बाहर से कुछ आएगा मैं आज से फैक के मारूँगा एक शक्ति जादू वाली जहर वाली शक्ति और वो खतम हो जाएगा लेकिन क्या होता है कभी-कभी फट जाता है और अगर ये फट गया तो इस पूरी सेल को ही डूबता है पुरा सेल सुसाइड कर लेता है तो इसको सुसाइड बैग ऑफ सेल भी कहा जाता है and because enzyme can digest on cell when lysozum's guest burst तो इस तो याद रहा है mitochondria, powerhouse of the cell ये तो ना सपने में रात को ना तीन बजे भी उठाओ के पूछोगे what is the powerhouse of cell आज तक सिर्फ स्कूल में यही पढ़ाता और यही याद रहा है it is a double membrane bound organelle that has its own DNA you have to mark कि mitochondria के पास DNA होता है hence they are able to make some their own proteins to protein important function involved in cellular respiration and produce energy powerhouse of the cell in the form of ATP full form आपको पता होनी चाहिए that is endosyne triphosphate and the last topic इसी में cells के अंदर होता Plastids Plastids क्या होता है these are the cell organs are present in plants and absent in animals Plastids have their own DNA and ribosomes DNA अंदर है nucleus के अंदर है Types क्या होती है अंदर क्रोमो प्लास्त होता है अंदर क्रोमो प्लास्त होता है क्रोमो प्लास्त जो होता है उसमें color pigments होता है जैसे chlorophyll हो गया Carotene हो गया क्रोमो आखता है तो गया अंदर जो भी color है इस इस बिकॉज ओफ यॉर क्रोमो प्लास्त Chrome अगें इस रूट वर्ड फॉर कलर और यह रूट वर्ड्स की हल्पट से अगर आपको कैदवरी सीखनी है तो आप हमारी प्लेयलिस में जाकर वो भी सीख सकते हैं Eucoplasts are the colorless pastids अब क्या करेंगे Eucoplasts भाई और ये They carry out the process of photosynthesis कि chlorophyll है इसके अंदर and they contribute to the color of leaves and flowers कि leaves का color कैसा होगा, flowers का color कैसा होगा वो सब contribute करते हैं ये लोग तो इन सब से मिलकर आपके बनती है cell और इसी के साथ आज का chapter हमारा खतम होता है इस chapter में से आपको 4-5 question में आपको देखने को मिल सकते हैं तो make sure you read it, you make notes आप इसको revise करो पिसले से भी chapters के notes आपको provide कर वा देगए हैं हमारे टेलेग्राम चैनल पे इसके notes भी आपको टेलेग्राम पे आज ही मिल जाएंगे Thank you so much जैहिंद, जैवारत जैहिंद, जैवारत